जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, उम्मीद है आप बेहतर होंगे, अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। देखिए, हर एक युवा का जो शिक्षक बनने का सपना लेकर बड़ा होता है तो उसके साथ एक ये बात चलती रहती है कि भैया मैं शिक्षक प्राथमिक लेवल का बनूं या छः से आठ यानी माध्यमिक स्तर का बनूं या हाई स्कूल या इंटरमीडिएट स्तर का बनूं। मैं हाँ ये सारे शब्द हिंदी में बोले जाते हैं। वैसे प्राथमिक स्तर को प्राइमरी टीचर के लिए बोला जाता है तो पीआरटी बोला जाता है। जूनियर के लिए आप जानते हैं जूनियर टीचर, जूनियर एडेड शिक्षक यानी जूनियर ही बोलते हैं। उसके बाद टीजीटी और पीजीटी, टीजीटी से संबंध है नाइन टेंथ का और पीजीटी से संबंध है इलेवन ट्वेल्थ के टीचर का। अब यहाँ पर बता दूँ कि जो सीटेट का पेपर टू है वो छह से आठ के लिए है और उसकी योग्यता जो है बीएड वाले लोग हैं, ठीक है। दूसरी बात, कुछ जगहों पे डीएलएड वाले लोगों को भी दिया जाता है जो ग्रेजुएशन किए हुए हैं, अदरवाइज वो बीएड वाले लोगों के लिए है। नाइन टेंथ और इलेवन ट्वेल्थ भी बीएड वाले लोगों के लिए है। तो टीजीटी और पीजीटी में इस तरह का कोई क्वालिफाइंग पेपर नहीं होता है बहुत सारे जगहों पे। दूसरी बात, अगर हम बात करेंगे आज में कि पीआरटी जो डीएलएड किए हुए दोस्त है, जो एक से पांच यानी पीआरटी लेवल के शिक्षक भर्ती का इंतजार करते हैं, वो इस साल कौन-कौन सी वैकेंसी देख सकते हैं और किन-किन राज्यों की वैकेंसी अभी तत्काल में चल रही है, इसका फॉर्म वो भर सकते हैं, इंतजार पूरी तरह से अगर वो कर रहे हैं तो। तो अगर आपका भी सपना है एक शिक्षक बनने का, तो आप Teraching By MD Classes के प्लेटफॉर्म पर पूरी तरह से भरोसा जता सकते हैं, विश्वास जता सकते हैं। और इस वीडियो को अंत तक देखिए, आपको पता चलेगा कि एक वर्ष में होने वाले इन तमाम एग्जाम्स में कहीं ना कहीं आपके भविष्य का ताला, आपके किस्मत का ताला आपकी मेहनत के चाबी से खुल सकता है। तो आइए लेकर चलते हैं, ठीक है। सबसे पहले दोस्त अगर हम बात करें शिक्षक भर्ती में, तो सीटेट के उपरांत क्या करें या राज्य का टेट, जैसे बिहार के हैं अगर आप तो बिहार टेट दिए होंगे, बी टेट बोलते हैं, यूपी में यूपी टेट बोलते हैं। ऐसे ही बात करते हैं अन्य राज्यों की भी। तो देखिए, नौकरी आपके दो लेवल की है, एक राज्य स्तर की है और एक केंद्रीय स्तर की है। केंद्रीय स्तर पे जो नौकरियां आती हैं उसमें ईएमआरएस है, एनवीएस है, केवीएस है, ये सारी जो जॉब आती है, ठीक ना। KVS, NVS, EMRS. EMRS Eklavya model जो रेजिडेंशियल स्कूल है, इसका प्रिंसिपल का रिजल्ट अभी हाल ही में आपने देखने को मिला है। इसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स की संख्या बढ़ाई जा रही है, इस वजह से फिर से इस बार इसमें वैकेंसी आने की संभावना है। 2024 में वैकेंसी आने की संभावना है। अगर आप भी ईएमआरएस के थ्रू शिक्षक बनना चाहते हैं तो जाहिर सी बात है एक बेहतरीन अवसर हो सकता है यहाँ टीजीटी, पीजीटी और सीटेट पेपर टू के लिए अगर आप एलिजिबल हैं तो। अब अगर आपने क्वालिफाई कर लिया है सीटेट पेपर टू तो यहाँ पे आपका कैरियर बन सकता है। टीजीटी, पीजीटी वाले तो डायरेक्ट जा सकते हैं। एनवीएस प्रत्येक दो वर्ष पर या प्रत्येक वर्ष डेढ़ साल के करीब इनका पेपर, इनका फॉर्म आता रहता है। ये संविदा पे भी टीचरों के लिए वैकेंसी आती है। अभी केवीएस की कल ही हमने एक वीडियो बनाई थी कि भैया प्रयागराज बाकी जगहों पे जो भी केवीएस है वहां पर संविदा के शिक्षकों के पोस्ट आए हुए हैं। तो यहाँ पे एनवीएस में अगर आप जाना चाहते हैं तो यहाँ पे पीआरटी तो नहीं होता, लेकिन सीटेट पेपर टू क्वालिफाई है तो आप छह से आठ के लिए एलिजिबल हैं और हर दो वर्ष में फॉर्म आता है, इसका फॉर्म आने वाला है, तो इंतजार कीजिए, कमिंग सून है। टीजीटी पीजीटी के वाले यानी बीएड किए हुए लोग जो ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन किए हैं उनके लिए बेहतरीन अवसर है। केवीएस यानी केंद्रीय विद्यालय जो समिति है उनके तरफ से भी केंद्रीय विद्यालयों में यहाँ पर पीआरटी की वैकेंसी आती है और इस बार पीआरटी की कमिंग सून है, तो बहुत तेजी, बहुत ज्यादा लोग इंतजार भी कर रहे हैं और इसका एक जो है एकदम रिजल्ट आया भी है, एक रिजल्ट हाल ही में आया है, तो जाहिर सी बात है बहुत सारे लोगों के मन में ये केवीएस पीआरटी की नौकरी फिर से आंखों में चमक लेकर आई हुई है कि फिर से आने वाला है। बाकी आप जान रहे हैं छह से आठ के लिए पेपर टू और नाइन टेन टीजीटी पीजीटी में भी बहुत अच्छे सिलेक्शन हुए हैं इस बार। स्टेट लेवल की अगर हम बात करते हैं तो स्टेट लेवल में बहुत सारे एग्जाम होते हैं, जैसे डीएसएसबी की बात करें, अगर दिल्ली के बात करें तो यहाँ पे टीजीटी पीजीटी का फॉर्म जो है अभी ऑनलाइन है, आप इस फॉर्म को भर सकते हैं अगर आपने बीएड किया हुआ है तो। मैथ में बहुत अच्छी सीटें आई हैं, सोशल साइंस में अच्छी सीटें आई हैं, तो यहाँ पे फॉर्म आप फिल कर सकते हैं। दूसरी बात अगर हम कहें, दूसरी बात अगर हम कहें यहाँ पर कि और अगर आप हरियाणा की बात करें, अगर आप हरियाणा में टीचर बनना चाहते हैं, एमपी या राजस्थान में टीचर बनना चाहते हैं, तो एमपी में तो अभी अभी संविदा पे पोस्ट आई हुई थी जिसके एक्सपीरियंस को एक्सपीरियंस को काउंट कर रहे थे। राजस्थान में कमिंग सून है वैकेंसी, बड़ी जल्दी आने वाली है क्योंकि राजस्थान में दो साल हो चुके हैं, दो नहीं तीन साल हो चुके हैं। हरियाणा की भी वैकेंसी जो है इसका पहला पेपर हो चुका है, दूसरे पेपर बिल्कुल लोग इंतजार कर रहे हैं, जल्दी ही होगा। और ये भी आप अगर सीटेट पेपर टू और बाकी एग्जाम क्वालिफाई है तो इसका पेपर बड़ी जबरदस्त होता है। झारखंड की कहानी अगर हम आपको बताएं तो झारखंड का फॉर्म फिर से रीओपन हुआ है और होना है क्योंकि यहाँ पर हाई कोर्ट का हस्तक्षेप आया था, क्योंकि इन्होंने सीटेट को नहीं ले रहे थे, ये केवल हंड्रेड परसेंट अपने राज्य के बच्चों को ले रहे थे। तो फिर बाद में इनके ऊपर, बाद में इनको कहा गया कि अन्य राज्यों के बच्चों के लिए भी इनको ओपन करना पड़ेगा और जिन बच्चों के सीटेट पेपर वन या पेपर टू क्वालिफाई है वो इस एग्जाम को दे सकते हैं, ठीक है। दूसरी बात करें बिहार का टीआरई थ्री पॉइंट जीरो चौबीस अगस्त को होना है। बिहार एक ऐसा राज्य बना है जिसने हर वर्ष शिक्षक भर्ती कराने की बात की है। 2023 में दो बार एग्जाम करा के एक इतिहास रचा है, लगातार दो लाख से ऊपर शिक्षकों की भर्ती की है और दूसरी भर्ती में लगभग रिजल्ट आने वाला है। और बिहार टीआरई 2.0 में Teraching By MD Classes के प्लेटफॉर्म ने सिक्स टू एट साइंस और मैथ कैटेगरी में रैंक वन भी दिया है, रैंक वन यहीं से थे, ठीक है। सचिन मिश्रा जी। अगर हम बात करें यूपी टेट की तो यूपी टेट में वैकेंसी का एक बड़ा लंबा इंतजार हो चुका है, क्योंकि यूपी टेट में अगर हम बात करें तो यहां पर क्या है कि भैया बहुत पहले से टीजीटी पीजीटी की वैकेंसी जब आई थी 2022 में, उसके बाद से हुआ कि यहाँ पे उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन होना शुरू हो गया। तो उस वजह से कोई वैकेंसी यहाँ पर नहीं आई, ना ये वैकेंसी पूरी की गई। अब शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन तो हो गया है, गठन क्या पूरी तरह से बन गया, नियमावली बन गई, नियमावली लाइव भी हो चुकी है, लेकिन उसमें अध्यक्ष और बाकी पोस्ट पे किसको वैकेंसी करनी है उसके लिए भी फॉर्म आ चुका है, फॉर्म क्लोज हो चुका है, लोग भर चुके। अब जल्दी ही शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन के उपरांत हम ये उम्मीद करते हैं कि फरवरी लास्ट मार्च में आपको यहाँ पे भी अच्छा रिजल्ट देखने को, अच्छा फॉर्म देखने को मिलने वाला है।
चंडीगढ़ में अभी टीजीटी पीजीटी का फॉर्म लाइव है, आप भर सकते हैं CTET paper one paper two के लिए। ये ऐसे राज्यों के नाम थे जहां पर आप अगर इन राज्यों के आसपास से संबंधित है तो यहाँ पे CTET paper one paper two अगर आपने क्वालिफाई किया हुआ है तो इन राज्यों में आप अपने वैकेंसी के लिए, अपने नौकरी के लिए, आप अपने किस्मत का ताला के लिए एक बार आजमा सकते हैं कि यहाँ पर वैकेंसी कब आ रही है। तो मेरा यही आपसे कहना है कि बहुत सारे राज्यों में, जैसे बिहार में 24 अगस्त को पेपर होना है तो जाहिर सी बात है जुलाई में आ जाएगा फॉर्म या मई जून में आ जाएगा। झारखंड में जस्ट आने वाला है, दिल्ली में टीजीटी पीजीटी का चल रहा है, पीआरटी की बम्पर वैकेंसी यहाँ पे देखने को मिलने वाली लगभग चौबीस हजार, यहाँ पे पीआरटी की लगभग चौबीस हजार तक वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। तो ये बहुत सारे फॉर्म ऐसे जो बहुत जल्दी देखने को मिलने वाले, ये वीडियो रिकॉर्ड रखिएगा और इसको देखिएगा कि इस साल में ये सारी वैकेंसी आती है कि नहीं। तो भैया ये इस चैनल के माध्यम से मैं आपको बता रहा था कि कौन कौन सी वैकेंसी अभी लाइव होने वाली है और कौन कौन सी इंतजार कर रहे हैं। तो अगर आपने CTET paper one paper two qualify कर लिया है या अगर आपने सीटेट का एग्जाम दिया है तो इंतजार कीजिए, ये वर्ष आपके लिए होने वाला है बेहद खास और आप तोड़ने वाले हैं अपनी किस्मत का ताला, बेहद सफल होने वाले हैं। जय हिंद सभी को, thank you so much. मस्त रहिए, जबरदस्त रहिए।